फ्रेंड्स, मैं स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं आईएफसी शेयर के बारे। इसको, इसका पूरा नाम है IFCI LIMITED. अगर हम लोग इसकी बावन वीक की हाई की बात करें तो सोलह रुपये चालीस पैसा का हाई बनाया है इसने। बावन वीक की लो की बात करें तो सात रुपये पचहत्तर पैसा का इसने लो बनाया है। वन मंथ की रिटर्न की बात करें तो twenty one point six three percent का पॉजिटिव रिटर्न है। वन ईयर रिटर्न की बात करें तो one hundred five point two five, one hundred five point five two percent की पॉजिटिव रिटर्न है, मतलब पैसा डबल एक साल में। हम लोग थ्री आवर के चार्ट से लेके मंथली चार्ट तक एनालाइज करके जानने वाले हैं टारगेट और स्टॉप लॉस। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आप लोग के लिए इस टाइप की वीडियो बनाते रहता हूं। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए चलिए हम लोग डायरेक्ट बात करते हैं एनालाइज की और एनालाइज करते हैं। अगर आपको न्यूज़ के बारे जानना होगा तो आपको मुझे मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज करना होगा, वहाँ मैं आपको न्यूज़ के बारे बताऊंगा ग्रुप में। ठीक है फ्रेंड, मैं इस वीडियो में कोई न्यूज़ के बारे नहीं बताऊंगा, मैं बस एनालाइज ही करता हूँ। तो थ्री आवर के चार्ट पे मेरा जो फर्स्ट टारगेट रहेगा वो होगा पंद्रह रुपये पचास पैसे का। मेरा सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा सोलह रुपये पैंतीस पैसे का। और मेरा जो थर्ड टारगेट होगा वो होगा सत्रह रुपये पंद्रह पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा चौदह रुपये साठ पैसे का, इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा चौदह रुपये पंद्रह पैसे का और इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा तेरह रुपये बीस पैसे का। ठीक है फ्रेंड, ये तो हमने बात की थ्री आवर के चार्ट पे। अब हम लोग बात करेंगे डे कैंडल के चार्ट पे। डे कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा पंद्रह रुपये पचास पैसे का। इसका सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा सोलह रुपये बीस पैसे का और इसका थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा अठारह रुपये अठारह रुपये साठ पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा चौदह रुपये बीस पैसे का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा बारह रुपये पंचानवे पैसे का और इसका थर्ड जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा बारह रुपये बीस पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे वीकली कैंडल पे। देखिए फ्रेंड, ये नीचे से डब्लू शेप बन रहा है। जब भी डब्लू बनता है तो मार्केट ऊपर जाने का ज़्यादा संभावना होता है। जैसे यहाँ पे एक नीचे आया, ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, बट इसको ब्रेकआउट नहीं कर पाया। इसको जब भी ये ब्रेकआउट करेगा सोलह रुपये को, सोलह रुपये को, तो ये काफ़ी तेज़ी के साथ ऊपर जाएगा। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए वीकली कैंडल पे टारगेट को देखते हैं। वीकली कैंडल पे फर्स्ट जो टारगेट होगा वो होगा सोलह रुपये चालीस पैसा का। इसका सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा अठारह रुपये पचास पैसे का। और इसका थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा बीस रुपये तीस पैसा का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा बारह रुपये नब्बे पैसा का। इसका सेकंड जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा दस रुपये पचास पैसे का। और इसका जो थर्ड स्टॉप लॉस होगा वो होगा नौ रुपये चालीस पैसे का। ठीक है फ्रेंड, ये तो बात हुई वीकली कैंडल पे। अब हम लोग बात करेंगे मंथली कैंडल पे। मंथली कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा सोलह रुपये तीस पैसे का। और इसका जो सेकंड टारगेट होगा वो होगा अठारह रुपये पचपन पैसे का। और इसका जो थर्ड टारगेट होगा वो होगा तेईस रुपये का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा बारह रुपये सत्तर पैसे का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा नौ रुपये तीस पैसे का। और इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा सात रुपये नब्बे पैसे का। ठीक है फ्रेंड, आशा करता हूँ फ्रेंड वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।